येलो, दोस्तों, नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है तो देखिए आमका पेड़, आप सभी देख रहे हैं ना, इस बर हमारे पेड़ों में आम आय हुए हैं, देखिए कितना प्यारा-प्यारा आम है और इसका यह पक्का हो चाए कच्छा हो, इसके स्वाद का तो क्या कहना तो इस आम को तोड़ेंगे और इसका बहुत ही अच्छा रेसिपी बना कर दिखाएंगे और भी आम है देखिए आम इतने बड़ बड़े हुए हैं तो आम को तोड़ लेते हैं और इसमें टक लेते हैं दोस्तों आम हमने पेड़ से तोड़के ले लिया है तो चलिए अब इसका रेसिपी बनाने अपने पेड़ से जो आम तोड़के लाए थे वही आम है तो यहां पर हम एक केजी के आसपस आम लिए हुए हैं तो इसे अच्छी तरह से धोकर और छिल लिए और छिलने के बाद इसे इस तरह लंबी पीसे में काट लिए हैं एक आम में 6-7 पीस किये हैं इस तरह पतला पतला नम्म नम्म पीस काटे हुए हैं तो चलिए अब इसका हम हम खट मिठी बनाते हैं जोकि खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है आप आम का खट मिठी बनाए तो आप एक केजी आम लिए हैं तो आपको चीनी भी उसके बराबर ही रखना पड़ेगा एक केजी आपको आम से थोड़ाँ जादा ही चीनी लिजिएगा तो अच्छा है तो यहाँ पर हम एकेजी से थोड़ा ज़्यादा चीनी ले लिये हैं आम में हम जो तड़का लगाएंगे वो पच्पोरन लिये हैं यहाँ पर छोटी चमच से आधा चमच से भी कम यहाँ मेथी दाना लिये हैं और छोटे चमस से आदा चमस सौफ है छोटे चमस se आधा चमस मंगर इल है और छोटे चमस से एक चमस अजवाईन है और एक तछपता लिये हैं और यहां पे लाल सुख़ी मिर्च तेल ये हुए है तो इसमें हम चोटे चमच से चमच सरस्य ले लिए हैं आप जो तेल खाते हैं उसमें बना सकते आंगा खट्टी मठी तेल गरम हो चुका है तो इसमें हम शुखा मुर्च को कुछी है शुकर ले लिए थी हो डाल देंगे पूरन हमारा यहां पे सुनहारा भून जाएगा तो इसमें हम आम को डाल कर भूनेंगे भून गया है तो इसमें हम आम के पीछेस को डाल देंगे कर दाल कर इसमें अच्छी तरह दिला देंगे और इसे थोड़ा भून जाए थोड़ा साथ तो इसी चीनी बालेंगे आम को चलाते लिए थोड़ा भून देंगे हैं तो इसमें हम चीनी को डाल देंगे चीनी को डाल कर अच्छी तरह इसे मिला लेंगे चीनी को डाल कर अच्छी तरह चलाते मिला दिए हैं अब इसमें हम नमक डालेंगे यहाँ पर एक चमस नमक डेंगे और छोटी चमस से आधा चमस सुखी लाद मिल्च का पॉडर डालेंगे और थोड़ा सा हल्दी पॉडर डालेंगे इसे कलर बढ़ने आएगा तो हल्दी नमक जो डालेंगे और शुखा मिर्च का पॉडर इससे डाल कर अच्छी तरह आप मेली ला देंगे और इसे पकने देंगे इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे देखते रहेंगे तो देखिए आम अच्छे से चीनी का रस में पक रहा है चीनी गूलकर इस तरह रस बन चुका है और इसी में आम अच्छी तरह पकेगा तो खट्मीठी बनकर तयार होगा यह भी और थूढ़ा पकेगा तब खट्मीठी बन जाएगा अमका खट्मीठी बनकर तयार हो गया आम भी अच्छी से इसमें पक गया है देखिए एकदम सौट हो गया है और खट्मीठी के जो रस होता है उसे इस तरह हम चेक करेंगे इस तरह थोड़ा हाथ में अच्छी तरह चिप-चिप यह करने लगे तो समझे खट मिठी बनकर तयार हो गया तो अब हम करेंगे और खट मिठी को करें देखिया आम का खट मीठा सा खट मीठी बनकर तैयार हो गया तो बस आप धियान रखिए कि जब भी आप खट मिठी बनाए और जब उसमें आप चीनी डाले तो चीनी जब गुल कर रस बन जाएगा तो उसमें आम को एक दम अच्छा से पकाना है तभी आम में जो चीनी का रस अच्छा से भींगेगा तो यह खट-मिठी खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा और आम को जब बनाए खट-मिठी तो उसे बीच-बीच में अच्छा से चलाते रहे ताकि कड़ाई के तले में यह जले ना नहीं तो जल जाने पर इस दो ने ईसласт встретि बना कर आप ऐभभन पिछनेगे खाई सब्सकरड़ी çो तो बीडियो अच्छा लगें तो लाइक किजी गास कीजियेगा और स्सक्राइब विडियो देखनी के लिए बहुत हुद दहने वाध